Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो video है, इस video में हम बात करेंगे Marksheet के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी Marksheet खो गई है तो आप दूसरी मार्कशीट के लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस video में पूरी फुल डिटेल आपको मिलेगी कि आप दूसरी मार्कशीट के लिए कैसे आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस video को मिस मत करिएगा, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आ पाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई video अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए video को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि अगर आपकी Marksheet खो गई है, मिल नहीं रही है, तो आप दूसरी मार्कशीट के लिए कैसे आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सिंपल सा आपको काम करना है, आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमने जो है कि क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि गूगल में आ जाना है और गूगल में आने के बाद आपको सर्च करना है Upmsp registration. यहाँ से Upmsp registration search करेंगे तो कुछ इस तरह से यह ओपन हो जाएगा और उसके बाद यहाँ से आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ से थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा कि जनहित U P M S P dot E D U dot in. तो यहाँ पर क्लिक करें लिखा गया है, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जब फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से यह वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा गया है कि पंजीकरण फॉर्म। तो फ्रेंड्स, यह जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो फ्रेंड्स, इस वेबसाइट पर कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं, हमने जो है कि ऑलरेडी एक video बना दी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वह video देखनी है कि Upmsp की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, तो आपको डिस्क्रिप्शन में उस video का लिंक मिल जाएगा, आप उस video को जा कर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हमने जो है कि पहले से ही इस पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है, तो चलिए हम इसको लॉगिन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ नीचे साइड में दिया गया है क्लिक here to login. तो यहाँ से चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। जब फ्रेंड्स आप इस वेबसाइट पर लॉगिन कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से ये वेबसाइट ओपन हो जाती है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर देखिए दिया गया है कि जनहित गारंटी अधिनियम 2011 के अंतर्गत सेवाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितनी भी इसमें सेवाएं दी गई हैं, जैसे मूल प्रमाण पत्र जारी करने हेतु हो गया, या प्रमाण पत्र की द्वितीय प्रतिलिपि जारी करने हेतु, या अंक पत्र, या कुछ भी संशोधन आपको करवाना है तो आप इस वेबसाइट के ज़रिए करा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, वह जो आपकी Marksheet होनी चाहिए वह 2011 के बाद की होनी चाहिए। मतलब 2011 के बाद 2012, 2013 या 2015 या 2016 मतलब 2011 के बाद की होनी चाहिए, तभी आप इस वेबसाइट के ज़रिए जो है कि द्वितीय प्रतिलिपि प्राप्त कर सकते हैं Marksheet की, या उसमें कुछ संशोधन करवाना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट के ज़रिए करा सकते हैं। अगर उसके पहले की Marksheet आपके पास है तो आप इस वेबसाइट के ज़रिए दूसरी Marksheet नहीं पा सकते, या जो है कि अगर उसमें कुछ संशोधन करवाना है तो आप इस वेबसाइट से नहीं करवा सकते। आपको जो है कि यूपी बोर्ड के कार्यालय जाना होगा, वहाँ से जो है कि आपको दूसरी Marksheet मिलेगी और उसमें कुछ संशोधन होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी Marksheet 2011 के बाद की है और वह खो गई है तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आप ऑनलाइन aavedan kaise kar sakte hain और एक नई दूसरी Marksheet आप कैसे मंगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर पर आपको दिखेगा कि प्रमाण पत्र की द्वितीय प्रतिलिपि करने हेतु, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जब फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यह सेलेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से नीचे आ जाना और नीचे आने के बाद जो यह ग्रीन कलर का आपको ऑप्शन दिख रहा है, इस पर लिखा गया है कि चुनी गई सेवा से संबंधित प्रपत्रों को अपलोड करें, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जब फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से यह वेबसाइट ओपन हो जाएगी। फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर दिया गया है कि सेवा का नाम, तो यहाँ से आपने जो है कि दूसरी सेवा सेलेक्ट किया है प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि जारी करने हेतु, तो उसके नीचे आपको यहाँ से जनपद सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका जनपद है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से देखिए दिया गया है आवेदक का नाम, तो यहाँ से आपको अपना आवेदक का नाम भर देना है। जिसका भी जो है कि Marksheet गुम हुआ है उसका नाम आप भर दीजिए। उसके बाद आपको फादर्स नेम भर देना है। फिर उसके नीचे आपको मोबाइल नंबर भरना है। जो प्रेजेंट टाइम में आप मोबाइल नंबर चला रहे हैं फ्रेंड्स, वही आप मोबाइल नंबर भरिएगा, क्योंकि उस पर मैसेज वगैरह आते हैं। तो जो अभी प्रेजेंट टाइम में आप यूज़ कर रहे हैं जिस नंबर को, उसी नंबर को आप यहाँ पर क्लिक करिएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि उसके नीचे आपको ईमेल आईडी भर देनी है, तो जो भी आपकी ईमेल आईडी है आपको भर देनी है। फिर उसके नीचे आपको अपना पहचान पत्र दे देना है। कोई भी पहचान पत्र आप देख सकते हैं, आधार कार्ड दे सकते हैं, वोटर आईडी दे सकते हैं, या कोई और पहचान पत्र है तो आप उसको दे सकते हैं। फिर उसके बगल में आपको उसका नंबर भर देना है। फिर उसके नीचे आपको अपना एड्रेस भर देना है। जो कुछ भी आपका पता है वह सही सही आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा और आपको वही पता फिल करना है जो आपकी Marksheet में था। फिर उसके नीचे आपको क्या करना है कि यहाँ से पुलिस स्टेशन भर देना है। जो भी आपका नियर में पुलिस स्टेशन पड़ता है, जिस भी पुलिस स्टेशन में आपका घर आता है उस पुलिस स्टेशन को भर दीजिए। फिर उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस भर देनी है। उसके नीचे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट भर देना है।
फिर उसके नीचे आप देखेंगे तो दिया गया है स्टेट, आप स्टेट यहाँ से भर दीजिए। फिर उसके बगल में आपको अपना पिन कोड भर देना है। फिर उसके नीचे आपको परीक्षा का प्रकार भर देना, मतलब जो भी परीक्षा आप दिए थे हाई स्कूल की या इंटरमीडिएट का, उसको आप प्रकार चुन दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ बगल में आपको चार अंकों का परीक्षा का वर्ष लिखना है, मतलब किस सन में आप पास हुए हैं, 2015, 2016, 2020, आपको वह भर देना है। फिर उसके नीचे आपको अपने Marksheet का रोल नंबर भर देना है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो दिया गया है कि सेव न्यू रिक्वेस्ट पर आपको क्लिक कर देना है। जब फ्रेंड्स आप यहाँ से यह सब कुछ भर करके सेव न्यू रिक्वेस्ट पर क्लिक कर देंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाएंगे जो कि इस वेबसाइट पर आपको अपलोड करने होंगे। तो कुछ डॉक्यूमेंट जो जो आपसे मांगे जा रहे हैं आप इस वेबसाइट पर अपलोड कर दीजिएगा। तो जब फ्रेंड्स आप वह सभी डॉक्यूमेंट इस वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे तो उसके एक महीने के बाद आपको नई Marksheet जो है कि आपके पोस्ट ऑफिस के द्वारा आपके घर पर आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जब आप यहाँ से फाइनल सबमिट कर देंगे तो उसके बाद जो है कि एक महीने के बाद पोस्ट ऑफिस के द्वारा जो आप एड्रेस दिए हैं उस एड्रेस पर वह जो Marksheet है आपकी वह आ जाएगी। तो, तो फ्रेंड्स यह बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। इस वेबसाइट के ज़रिए आप जो है कि कोई भी Marksheet अगर आपकी खो गई है तो आप मंगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए इस video को स्टॉप करते हैं। I hope कि ये video आपको पसंद आई होगी। अगर ये video आपको पसंद आई हो तो इस video को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अगले एक नई video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए।